Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो लेकर के आए हैं आपके लिए कुछ बहुत ही शानदार, रोचक और मन को लुभाने वाले क्वेश्चन जीएस के और जनरल एप्टीट्यूड के। तो इसमें थोड़े से क्वेश्चंस हमने आपके करंट अफेयर्स के भी डाले हैं, तो आई होप आप लोग को ये क्लास पसंद आएगी। अगर आपको क्लास पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब आप कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन से। तो पहला क्वेश्चन है दोस्तों कि कामाख्या मंदिर जो इंडिया का प्रसिद्ध जो है कामाख्या देवी मंदिर भी इसको बोलते हैं, तो ये कामाख्या मंदिर जो है भारत के किस स्टेट में है? तो भाई साहब कामाख्या मंदिर भारत के है आसाम स्टेट में। किसमें है? आसाम स्टेट में है। ओके, चलिए अगला साहब अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फादर ऑफ इंडियन सिनेमा किसे कहा जाता है? फादर ऑफ इंडियन सिनेमा, भारतीय सिनेमा के जनक या भारतीय सिनेमा के पिता किसे कहा जाता है? तो इनका नाम है दादा साहब फाल्के। इनके नाम से एक पुरस्कार भी चलता है जो फिल्म जगत का, इंडियन सिनेमा जगत का सबसे प्रतिष्ठित पुरस्कार है, दादा साहब फाल्के पुरस्कार। ओके, और मैं आपको बता देता हूं कि दादा साहब फाल्के पुरस्कार की जो शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ उनहत्तर, नाइनटीन सिक्सटी नाइन से ये पहला प्राइज़ दादा साहब फाल्के पुरस्कार फर्स्ट टाइम इसको इंट्रोड्यूस किया गया था। उसके बाद से ये अभी तक लगातार दादा साहब फाल्के पुरस्कार अभी भी दिया जा रहा है और दिया जाता रहेगा। चलिए अगला सवाल एस्ट्रोनॉमी से है। पूछा जा रहा है कि सबसे ज़्यादा चंद्रमा किस प्लैनेट के हैं, सबसे ज़्यादा मून किसके पास में है? ओके, तो करेक्ट आंसर है सबसे बड़ा प्लैनेट जुपिटर। जुपिटर के पास में टोटल 63 मून्स हैं। ओके, जुपिटर के पास में किस कितने मून्स हैं? 63 मून्स हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है केंद्रीय जल शक्ति मंत्री का नाम बताइए। Okay, central water power minister, hydro power minister जिनका नाम है Gajendra Singh Shekhawat. Okay, G S Shekhawat, Gajendra Singh Shekhawat. Okay, जल शक्ति मंत्री, जल शक्ति मंत्री हैं गजेंद्र सिंह शेखावत। चलिए <clears throat> अगले बताइए, अगला क्वेश्चन है ईएमएस स्टेडियम कहाँ पर स्थित है? ईएमएस, ईएमएस उनके राजनेता का नाम है, उनके नाम पे ईएमएस स्टेडियम जो है वो कहाँ पर स्थित है? ईएमएस स्टेडियम, तो ईएमएस स्टेडियम कहाँ पर है? केरला में। ओके, केरला में ईएमएस स्टेडियम स्थित है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन है कि सिम Simhadri super thermal power plant, okay, Simhadri super thermal plant जो है वो कहाँ पर स्थित है? सिम्हाद्री सुपर थर्मल प्लांट है कि पॉइंट है, थोड़ा सा कंफ्यूजन हो रहा है यहाँ पे, आप लोग देख लीजिएगा। Okay, Simhadri super thermal point, चलिए इसको पॉइंट ही समझते हैं। तो ये क्या नाम है भाई साहब? Simhadri, Simhadri super thermal point, okay, thermal point ये कहाँ पर स्थित है? तो सिम्हाद्री जो जगह है ये है आंध्र प्रदेश में, यानी कि एपी में। ओके, तो आंध्र प्रदेश में सिम्हाद्री सुपर थर्मल पॉइंट है। ओके, अगला देखिए, <clears throat> प्रोटीन क्रांति से आप क्या समझते हैं? प्रोटीन क्रांति नाम स्पष्ट करेगा, आपको ऐसा लगेगा कि प्रोटीन के लिए बात करेंगे। तो जो प्रोटीन क्रांति है, ओके, प्रोटीन क्रांति, प्रोटीन क्रांति किसके लिए यूज़ किया जाता है? प्रोटीन क्रांति यूज़ किया जाता है हायर प्रोडक्शन के लिए, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन के लिए। तो हायर प्रोडक्शन के लिए किसका इस्तेमाल किया जाता है? प्रोटीन क्रांति का, हायर प्रोडक्शन के लिए। चलिए अगला क्वेश्चन है, your best day is today, ये एक बुक है जिसका नाम है your best day is today, मतलब आज आपका सबसे अच्छा दिन है। इस बुक का नाम है your best day is today. तो इस बुक को किसने लिखा है, इस किताब को किसने लिखा है your best day is today? इसका सही जवाब है अनुपम खेर। ओके, इसको लिखा है अनुपम खेर ने। आपने केबीसी देखा होगा तो उसमें अनुपम खेर आए थे इस बुक का विमोचन करने के लिए। Okay, your best day is today किसने लिखा है? अनुपम खेर ने। चलिए अगला क्वेश्चन है, आप बताइए अंबुबाची मेला, ओके, अंबुबाची, अंबुबापी मेला, ओके, अंबुबापी मेला, अंबु बापी, ओके, अंबुबापी मेला जो है वो किस राज्य में लगता है? तो अंबुबापी, ओके, अंबुबापी मेला जो है वो लगता है, अंबुबापी जो मेला लगता है वो लगता है आसाम में। ओके, अंबुबापी जो मेला लगता है वो क्या लगता है? आसाम में। चलिए अगला क्वेश्चन लिखिए, कोनार बांध जो है, कोनार बांध, कोनार बांध, तो कोनार बांध जो है यानी कोनार डैम किस राज्य में स्थित है? तो जो कोनार डैम है वो झारखंड में स्थित है। ओके, कोनार बांध जो है वो झारखंड में स्थित है। ओके, झारखंड में स्थित है। अगला बताइए, दक्कन की रानी किस शहर को बोला जाता है? मैं बात कर रहा हूं दक्कन की रानी की। ओके, दक्कन की रानी की queen of Deccan, queen of Deccan, ठीक है ना। तो क्वीन ऑफ डेक्कन की बात हो रही है, क्वीन ऑफ डेक्कन, ठीक है। तो दक्कन की रानी जो है किस शहर को बोला जाता है, बताइए एक बार कि क्वीन ऑफ डेक्कन किसे कहा जाता है? तो क्वीन ऑफ डेक्कन किसको कहा जाता है भाई? पुणे को, पुणे शहर को क्या बोला जाता है? क्वीन ऑफ डेक्कन, ठीक है। चलिए अब इसके बाद अगला क्वेश्चन पे आ जाइए। दक्कन की रानी तो हो गई है। रामगंज वन जीव सेंचुरी जो है, मतलब कि रामगंज वन जीव सेंचुरी, ओके, अभ्यारण्य सेंचुरी आप जानते होंगे ना, तो रामगंज वन्य जीव सेंचुरी, देखिए नाम याद रखिए रामगंज, ओके। तो ये रामगंज जो एनिमल सेंचुरी है, वन्यजीव सेंचुरी है, ये बताइए किस राज्य में स्थित है? तो रामगंज वन्यजीव सेंचुरी जो है वेस्ट बंगाल में है। ओके, रामगंज जो सेंचुरी है वो कहाँ पर है? वेस्ट बंगाल में सेंचुरी। और आपको बता दें कि एक ही राज्य है जहाँ पर कोई भी नेशनल पार्क नहीं है, पंजाब। पंजाब में किसी प्रकार का नेशनल पार्क नहीं है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है कि अपर्णा पोपट, ओके, अपर्णा पोपट का <clears throat> किस खेल से संबंध है? अपर्णा पोपट का किस खेल से संबंध है? तो अपर्णा पोपट का संबंध किससे है? बैडमिंटन से है। ओके, याद रखिएगा, अपर्णा पोपट का संबंध किससे है? बैडमिंटन से है। चलिए अब बात करते हैं सीमा रेखाओं की। तो आपको बताना है कि इंडिया और पाकिस्तान की जो बॉर्डर है उसको क्या बोलते हैं? इंडिया पाकिस्तान की बॉर्डर को बोलते हैं क्या? इंडिया पाकिस्तान की सीमा को बोलते हैं क्या? आपको बताना है। ओके, तो भारत पाक की सीमा को बोलते हैं रेड क्लिफ। क्या बोलते हैं? Red Cliff. Okay, Bharat Pak की सीमा को बोलते हैं रेड क्लिफ लाइन। ओके, इसे रेड क्लिफ बोला जाता है, ठीक है ना। अगला आपको बताना है कि <clears throat> कि पाकिस्तान और अफगान की सीमा को क्या बोला जाता है? मतलब पाकिस्तान और अफगानिस्तान की जो सीमा लाइन रेखा है उसको क्या बोला जाता है? उसे बोलते हैं डूरेंड लाइन। क्या बोलते हैं उसे? डूरेंड लाइन, डूरेंड रेखा उसे बोला जाता है। चलिए इसी बात पर एक और क्वेश्चन मैं आपसे पूछ लेता हूँ। भारत और चाइना, इंडिया और चाइना के बीच की जो सीमा रेखा है उसे क्या बोला जाता है? इंडिया और चाइना के बीच की सीमा रेखा को क्या बोला जाता है? इंडिया और चीमा चाइना के बीच की सीमा रेखा को बोलते हैं मैकमोहन लाइन। क्या बोलते हैं? McMahon line. ओके, अभी इसकी जानकारी मत मांगिए कि इसके नाम कैसे पड़े हैं। ओके, तो भारत और चीना चाइना के बीच की जो सीमा है उसको क्या बोला जाता है? McMahon line. चलिए तो आगे बढ़ते हैं इसी बात के साथ में। भारत पाक सीमा क्या क्या है? रेड क्लिफ है। और पाकिस्तान अफगानिस्तान को डूरेंड लाइन। भारत चाइना को क्या बोलते हैं भाई साहब? भारत चाइना को आप लोग बोलते हैं, कौन सी लाइन बोली एक बार, क्या बताया मैंने? भारत चाइना को मैकमोहन लाइन। चलिए अगला बोलते हैं भाई नाइट स्काई अभ्यारण्य। भाई साहब बड़ा ही सुंदर नाम है और इसको देखेंगे भी आप तो बहुत ही सुंदर रहेगा, गूगल में देखिएगा। नाइट स्काई अभ्यारण्य, अभ्यारण्य को शायद सेंचुरी बोलते हैं, है ना। तो नाइट स्काई अभ्यारण्य जो है किस राज्य में स्थित है? तो बहुत ही अच्छा ये है। अब हालांकि राज्य तो नहीं रह गया है, जम्मू एंड कश्मीर जो है क्या बन चुकी है? टेरिटरी बन चुकी है। ओके, तो यूनियन टेरिटरी बन चुकी है। तो जम्मू एंड कश्मीर में है, पहले राज्य था तो उसमें जम्मू एंड कश्मीर में था, अब ये यूनियन टेरिटरी बन चुकी है। चलिए अगला क्वेश्चन है, बताइए कि भारत का शेक्सपियर किसे कहा जाता है? भारत का शेक्सपियर किसे कहा जाता है? बहुत ही सम्मानित कवि भारत के, है ना, अभिज्ञानम शाकुंतलम की रचयिता जिनका नाम है कालिदास। ओके, तो भारत का शेक्सपियर किसे कहा जाता है? कालिदास को। चलिए अगला क्वेश्चन है, अंतरिक्ष में जाने वाले पहले व्यक्ति, अंतरिक्ष में जाने वाले पहले व्यक्ति जो स्पेस में गए, तो ये एक रशियन एस्ट्रोनॉट थे जिनका नाम था यूरी गार्गिन। क्या नाम था इनका? यूरी गार्गिन, यूरी गार्गिन थे, ठीक है ना। हाँ, और इसके बाद यदि बात किया जाए भारत की तरफ से अंतरिक्ष में जाने वाले पहले व्यक्ति, तो इनका नाम था राकेश शर्मा, ठीक है ना। तो भारत की तरफ से कौन गए थे? राकेश शर्मा जी गए थे इंदिरा गांधी के समय में। चलिए अगला, अगला क्वेश्चन है। <clears throat> चलिए ये तो हो गया भारत के समय में। और हाँ, चांद पर कदम कदम पर रखने वाले पहले व्यक्ति, तो चांद पर कदम करने वाले तो सब लोग जानते हैं नील आर्मस्ट्रॉन्ग।
Neil Armstrong.
ओके, ये तो सभी को पता है कि नील आर्मस्ट्रॉन्ग चांद पर रखने वाले कदम रखने वाले पहले व्यक्ति हैं। चलिए अगले क्वेश्चनों की तरफ बढ़ते हैं। चांद पर रखने वाले कदम की तो बात कर ली है। भारत की तरफ से 2022 में मिसेज, ओके, भारत की तरफ से 2022 में मिसेज वर्ल्ड का खिताब किसने जीता है?
है ना, है मिसेज वर्ल्ड मगर भारत की हैं। तो इनका नाम है सरगम कौशल। ओके, क्या नाम है इनका? सरगम कौशल। तो ये मिसेज वर्ल्ड है, है ना, सरगम कौशल, याद रखिएगा सरगम कौशल। चलिए अगला, पेटा संस्था क्या है? तो ये जानवरों के लिए एक संस्था है। इसका फुल फॉर्म आपको बताना है। इसका फुल फॉर्म है, बढ़िया सा है, लिख लीजिए, people, people of ethical, ethical treat of animal, animal. Okay, people of ethical treat of animal. आपको ये बताना है कि दो हज़ार बाईस में पेटा का, तो पेटा की तरफ से भारत की किस एक्ट्रेस को person of the, the person of the year घोषित किया गया है। ओके, पेटा की तरफ से किसको पर्सन ऑफ द ईयर घोषित किया गया है? Person of the year. PETA संस्था जो होती है जानवरों के संरक्षण के लिए काम करती है। तो भारत की तरफ से प्रतिवर्ष किसी न किसी को पर्सन ऑफ द ईयर बनाया जाता है। तो 2022 के लिए पेटा की तरफ से जिसे पर्सन ऑफ द ईयर बनाया गया वो है सोनाक्षी सिन्हा। कौन है? Sonakshi Sinha. Okay, Dabangg girl Sonakshi Sinha, आपने इन्हें दबंग पिक्चर में देखा होगा, ये है सोनाक्षी सिन्हा। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला है अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस। अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस, ठीक है ना, अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस, <coughs> इंटरनेशनल इमिग्रेंट डे, प्रवासी दिवस कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस मनाया जाता है 18 दिसंबर को। ओके, 10 दिसंबर को क्या होता है? 10 दिसंबर को होता है अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार, ह्यूमन राइट्स डे। ओके, और ठीक उसके 8 दिन बाद, ओके, किसकी बात होती है? अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस की, थोड़ा सा याद रखिएगा। अब इसके बाद बात करते हैं विजय दिवस। विजय दिवस क्या है? जिस दिन 1971 के युद्ध में भारत ने पाकिस्तान को सरेंडर करवाया था, वो दिवस कहलाता है विजय दिवस। तो भैया विजय दिवस कब मनाया जाता है? विजय दिवस मनाया जाता है 16 दिसंबर को, ठीक है ना, 16 दिसंबर को विजय दिवस मनाया जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन है, आसाम की राजधानी, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, बहुत सही भाई साहब। आसाम की राजधानी जो है, आसाम की राजधानी वो क्या है? दिसपुर है। बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं गुवाहाटी, मगर गुवाहाटी राजधानी नहीं है। आसाम की राजधानी क्या है? दिसपुर है। ओके, दिसपुर, आसाम की राजधानी क्या है? दिसपुर। चलिए तो पिछला क्वेश्चन हमने क्या देखा? पिछला क्वेश्चन हमने देखा कि आसाम की जो कैपिटल है, ओके, आसाम की कैपिटल का नाम क्या है? दिसपुर, ठीक है ना, आसाम की कैपिटल का नाम क्या है? दिसपुर। चलिए अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। अगला सवाल ये है कि इंद्रावती बांध कहाँ पर है? ओके, कौन सा नाम है? इंद्रावती बांध। इंद्रावती बांध, तो इंद्रावती बांध कहाँ पर है भाई साहब? इंद्रावती बांध जो है आपका उड़ीसा में है। इंद्रावती बांध जो आपको मिलेगा कहाँ पर मिलेगा? उड़ीसा में मिलेगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है सैला। अगला क्वेश्चन है सैला नृत्य कहाँ पर होता है? सैला नृत्य जो है कहाँ पर किया जाता है? तो सैला नृत्य जो है भाई साहब ये छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ में किया जाता है। ओके, तो छत्तीसगढ़ में जानते हैं आप लोग कौन सी जनजाति है बहुत ज़्यादा, है ना, एसटी। ओके, तो वहाँ पर छत्तीसगढ़ में ये सैला नृत्य होता है। अगला है, अगला क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये भी मैंने पूछा भी था आपको पिछले बार के पीडीएफ में, पिछली बार की क्लास में, ऑनलाइन क्लास में, कि रोला पड्डू, ओके, रोला पाडू अभ्यारण्य कहाँ पर है? रोला पाडू, रोला पाड़ू अभ्यारण्य कहाँ पर है? ये रोला पाड़ू अभ्यारण्य है, तो ये बताना आपको कहाँ पर है। तो रोला पाड़ू अभ्यारण्य जो है वो है आंध्र प्रदेश में। रोला पाड़ू अभ्यारण्य कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश में है, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस। ओके, राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस, महात्मा गांधी ने पंचायती राज की बात की थी, तो आपको बताना है कि भैया रा-, राष्ट्रीय पंचायती, पंचायती राज दिवस जो है वो कब मनाया जाता है? तो भाई साहब राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस जो है वो मनाया जाता है 24 अप्रैल को। कब मनाया जाता है ये? 24 अप्रैल को राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है बीरबल साहनी इस संस्थान ऑफ पोलियो बॉटनी। ओके, वो <clears throat> बीरबल साहनी संस्थान ऑफ, अ, ये, ये पोलियो बॉटनी है शायद कि पेलियो बॉटनी है, थोड़ा सा चेक कर लीजिएगा इसको। तो बीरबल साहनी संस्थान की यदि बात की जाए तो कहाँ पर स्थित है? मेनली आप नाम से मतलब रखिए जिसका नाम है बीरबल साहनी। ओके, तो हम किसकी बात कर रहे हैं? बीरबल साहनी संस्थान की। तो बीरबल साहनी जो संस्थान है वो कहाँ पर है? लखनऊ में है। कहाँ पर है? लखनऊ में। तो क्या बताया मैंने? मैंने कहा बीरबल साहनी संस्थान, ओके, कहाँ पे है? ये लखनऊ में है। चलिए अगला क्वेश्चन है इंडिया प्राइड अवार्ड। कौन सा मैंने बोला award? India pride award. Okay, so India pride award किसके लिए दिया जाता है? तो इंडिया प्राइड जो अवार्ड होता है ये उद्योगों के लिए दिया जाता है। किसके लिए दिया जाता है? उद्योगों के लिए, ओके, इंडस्ट्रीज के लिए जाता, दिया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, जो शतरंज के चैंपियंस होते हैं, वर्ल्ड चैंपियन, उनको क्या बोलते हैं? ग्रैंड मास्टर। क्या बोलते हैं उनको? Grand master. तो शतरंज के जो सेवेंटी सेवेंथ चैंपियन हैं उनका नाम क्या है? सेवेंटी सेवेंथ ग्रैंड मास्टर जो हैं वो कौन है? तो बड़ी अच्छी बात है, स-, शतरंज के सेवेंटी सेवेंथ ग्रैंड मास्टर जो हैं वो इंडिया से हैं और इनका नाम है आदित्य मित्तल। इनका नाम क्या है?
आदित्य मित्तल।
आदित्य मित्तल, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। भारत का पहला एक्वा पार्क, एक्वा पार्क मतलब पानी में तैरता हुआ पार्क, बड़ा ही सुंदर पार्क है ये। कहाँ पर बनाया जा रहा है? भारत का पहला एक्वा पार्क। ओके, तो एक्वा पार्क जो इंडिया का पहला एक्वा पार्क जो बनाया जा रहा है ये बनाया जाता है अरुणाचल प्रदेश में। कहाँ बनाया जा रहा है ये? अरुणाचल प्रदेश में।
अरुणाचल प्रदेश।
चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, उत्तर भारत का मतलब नॉर्थ इंडिया का पहला data centre. Okay, north India का जो पहला डेटा सेंटर है, तो आपको पता है नॉर्थ इंडिया में सारे के सारे डेटा सेंटर कहाँ पर बैठने चाहिए, तो वैसे पता है ग्रेटर नोएडा। ओके, तो ये कहाँ है? ग्रेटर नोएडा में सारे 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 के सारे न्यूज़ चैनल वगैरह बैठे हुए हैं। तो ये भी डेटा सेंटर कहाँ पर है? ग्रेटर नोएडा में है। चलिए अगला है tribal dance festival. Okay, tribal मैंने बताया था आपको, <clears throat> ट्राइबल सबसे ज़्यादा कहाँ पर है? छत्तीसगढ़ में है। तो ट्राइबल डांस फेस्टिवल कहाँ पर आयोजित किया जा रहा है? ट्राइबल डांस फेस्टिवल भी आयोजित किया जा रहा है छत्तीसगढ़ में। ओके, तो ये छत्तीसगढ़ में आयोजित किया जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन आपसे पूछेंगे हम कि, अ, वैज्ञानिकों, वैज्ञानिक समाचार के प्रकाशन में, ओके, वैज्ञानिक समाचार के प्रकाशन में, वैज्ञानिक समाचार, समाचारों के प्रकाशन में, वैज्ञानिक समाचारों के प्रकाशन में, समाचार पत्रों के प्रकाशन में भारत का कौन सा स्थान है? ओके, इंडिया की आपको रैंक बतानी है कि इंडिया की जो रैंक है वो कौन सी रैंक है वैज्ञानिक समाचार पत्रों के प्रकाशन में, एक, दूसरी या तीसरी या चौथी। तो करेक्ट आंसर है इसका क्या? तीसरी। ओके, इंडिया की रैंक कौन सी है? तीसरी। मतलब साइंटिफिक समाचारों के प्रकाशन में इंडिया जो है तीसरे नंबर पे आता है। पहले नंबर पे कौन है? चाइना। चाइना में छपती है। और दूसरे नंबर पे आता है USA, United States of America. ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? राष्ट्रीय गणित दिवस, Indian national mathematics day. Okay, आपको बताना है कि राष्ट्रीय गणित दिवस कब मनाया जाता है? National maths day. National maths day कब मनाया जाता है? तो श्री रामानुजम जी की जयंती के दिन में, जिस दिन रामानुजम जी का जन्म हुआ था। कौन सा दिन है ये? 22 दिसंबर। ओके, 22 दिसंबर को राष्ट्रीय गणित दिवस मनाया जाता है। और मैं आपको बता दूं, ये साल का सबसे छोटा दिन भी होता है। हाँ, जो 22 दिसंबर होता है ये साल का सबसे छोटा दिन होता है, मतलब इस दिन सबसे छोटा होता है, रात सबसे बड़ी होती है। चलिए अगला क्वेश्चन, इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र। ओके, क्या है? इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र। ओके, इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र जो है कहाँ पर स्थित है? तो इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? कलपक्कम में स्थित है। ओके, कलपक्कम, ठीक है ना, आपने नाम काफ़ी बार सुना होगा। इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है? कल्प कलपक्कम में स्थित है। चलिए अगला, इसी इंदिरा गांधी की बात से मेरे को याद आ गया कि इंदिरा गांधी जो थी भारत की सबसे पहली, है ना, और भारत की इकलौती महिला प्रधानमंत्री थी। और ये इनको 1971 में इनको किस क्या मिला? भारत रत्न मिला। ओके, भारत रत्न मिला। और ये भारत की तीसरी प्रधानमंत्री थी। इसके पहले जो प्रधानमंत्री थे, पहले थे पंडित जवाहरलाल नेहरू। ओके, पंडित जवाहरलाल नेहरू। दूसरे इसके बाद में बने कौन से? दूसरे बने थे लाल बहादुर शास्त्री। क्या बने थे? लाल बहादुर शास्त्री। और तीसरे नंबर पे बनी थी श्रीमती इंदिरा गांधी। तो ये तीसरे नंबर की प्रधानमंत्री थी और भारत की अकेली महिला प्रधानमंत्री हैं। इनको 1971 में क्या मिला था? भारत रत्न। ठीक है, और 1971 में ही भारत और पाकिस्तान के बीच में वॉर हुआ था, जिसमें भारत ने पाकिस्तान को बड़े जोरदार तरीके से हराया था। चलिए अगला सवाल देखिए। अगला है सरगासो सागर किस किस महासागर में स्थित है? क्या नाम है? सरगासो। ओके, तो सरगासो जो सागर है वो किस महासागर में स्थित है? तो भैया ये अटलांटिक महासागर में स्थित है। अटलांटिक, ओके, अटलांटिक महासागर में स्थित है। कौन सा नाम है? सरगासो। ओके, सरगासो। चलिए स्विट्जरलैंड के राष्ट्रपति का कार्यकाल, बड़ी ही रोचक बात है। जो स्विट्जरलैंड एक ऐसा देश है, बड़ा स्वीट स्वीट सा देश है, नाम भी स्विट्जरलैंड है। यस, तो स्विट्जरलैंड के राष्ट्रपति का कार्यकाल जो होता है कितने साल का होता है? मतलब स्विट्जरलैंड के राष्ट्रपति जो हैं कितने साल के लिए बनाए जाते हैं? तो इसका सही जवाब है भाई एक साल। क्या है?
एक साल। हाँ जी, तो स्विट्जरलैंड के राष्ट्रपति एक साल के लिए। आपको पता होगा भारत के राष्ट्रपति का चुनाव कितने साल के बाद होता है? पाँच साल। तो भारत में पाँच वर्ष की व्यवस्था है और स्विट्जरलैंड में कितनी है? एक साल की। आपका क्वेश्चन है, आप मुझे बताइए यूएसए में कितने साल के बाद राष्ट्रपति का चुनाव किया जाता है? चलिए, तो बता दिया मैंने स्विट्जरलैंड के बाद। अगला क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त मौर्य अपने अंतिम दिन कहाँ पर बिताए थे? ओके, चंद्रगुप्त मौर्य जो थे उन्होंने अपने अंतिम दिन कहाँ पर बताए थे? तो मौर्य वंश का संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य जो थे अपने अंतिम दिन कहाँ पर बनाए थे? तो इनका नाम है, इस जगह का नाम है श्रवण बेलगोला। ओके, ये बहुत प्रसिद्ध हो गई अभी बीच बीच में, श्रवण बेलगोला। ये जैन धर्म का प्रसिद्ध तीर्थ स्थल भी है और ये कहाँ पर आता है? कर्नाटक में है। कहाँ पर ये? कर्नाटक में है। ओके, श्रवण बेलगोला। और इस जगह का नाम क्या है, जिस जगह बहुत बहुत प्रसिद्ध है जो जगह, इसका नाम है चंद्रागिरी हिल्स। ओके, क्या नाम है? चंद्रागिरी हिल्स। ओके, इसका नाम रख दिया गया है चंद्रागिरी पहाड़ियाँ, चंद्रागिरी हिल्स। चलिए अगला, किस नदी को वृद्ध गंगा के नाम से जाना जाता है? मतलब बूढ़ी गंगा। ओके, वृद्ध गंगा के नाम से किस नदी को जाना जाता है? वृद्ध गंगा। तो गा से गंगा और गा से गोदावरी। ओके, तो गोदावरी आपको पता है ना, गोदावरी कहाँ से निकलती है? त्र्यंबक से निकलती है। त्र्यंबक की पहाड़ियाँ जो हैं वहाँ से निकलती है। त्र्यंबकेश्वर के पास त्र्यंबक पहाड़ियाँ स्थान है, वहाँ से गोदावरी निकलती है। चलिए अगला क्वेश्चन है, काला फेफड़ा रोग यानी फेफड़ा जो रोग काला हो जाता है वो किस इंडस्ट्री में काम करने वाले मजदूरों को हो जाता है? क्या बताया मैंने? काला फेफड़ा मतलब फेफड़ा जो होता है काला पड़ जाता है, वो किस इंडस्ट्री में काम करने वाले लोगों को हो जाता है? तो सही बात है इसका कोयला उद्योग। जो कोयले की खदान में घुस करके कोयला वगैरह निकालते हैं उनके फेफड़े में कोयले की डस्ट के कारण कालापन हो जाता है, तो इसको बोलते हैं कोयला उद्योग। ओके, चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। कोयला उद्योग की तो बात हो चुकी है। <clears throat> यस, पहली जो कंप्यूटर लैंग्वेज आपने डेवलप करी थी वो क्या थी? ओके, कंप्यूटर लैंग्वेज में पहली लैंग्वेज कौन सी थी? ये कंप्यूटर का भी क्वेश्चन हो सकता है। पहली कंप्यूटर की लैंग्वेज जो डेवलप की गई क्या थी? उसका नाम था फर्स्ट से फोरट्रॉन। क्या नाम था? फर्स्ट से Fortran, P F O R T R A N. ये कंप्यूटर की पहली लैंग्वेज थी। चलिए अगला क्वेश्चन, पृथ्वी पर सबसे बड़ा जीवित पशु, जीवित पक्षी। ओके, इंडिया मतलब पृथ्वी पर, अर्थ पर जो सबसे बड़ा है लिविंग बर्ड, सबसे बड़ी जीवित पक्षी कौन सी है? तो इसका आंसर है शुतुरमुर्ग। ओके, इसका आंसर क्या है? शुतुरमुर्ग जो होता है, जिसको इंग्लिश में ऑस्ट्रिच बोल, ऑस्ट्रिच बोलते हैं, शुतुरमुर्ग हुआ करता है।
सबसे ज़्यादा बड़े
और एक बात और बताओ, इसके अंडे का वजन कितना होता है? ठीक है ना, इसके अंडे का वजन कितना होता है?
सबसे ज़्यादा
तो शुतुरमुर्ग का जो एक अंडा होता है भाई साहब ढाई किलो का होता है, मतलब सन्नी देओल का हाथ, ढाई किलो का हाथ होता है ना सन्नी देओल का। तो ये शुतुरमुर्ग का एक वजन जो होता है, अंडे का वजन कितना होता है? ढाई किलो होता है। और आपको मैं एक विशेष बात बता दूं, जो शुतुरमुर्ग होता है वो सत्तर किलोमीटर पर स्पीड की रफ्तार से भाग सकता है, मतलब ठीक है ना, मतलब एक घंटे में कितना भाग जाएगा? सत्तर किलोमीटर दौड़ लगा देगा, ठीक है ना। तो एक घंटे में कितना भाग जाएगा? सत्तर किलोमीटर दौड़ जाए, दौड़ लगा देगा, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूँ। अगला क्वेश्चन ये है कि सीमा अंतिल, सीमा अंतिल किस खेल से रिलेटेड है? क्या नाम है भाई साहब इनका? इनका नाम है, एक सेकंड रुक जाइए थोड़ा सा, चलिए, हाँ जी, तो क्या मैं पूछ रहा था? सीमा अंतिल, सीमा अंतिल जो है वो किस खेल से रिलेटेड है? तो सीमा अंतिल जो है डिस्कस थ्रो, यानी कि तस्तरी फेंक जो होती है अपने पास, है ना, डिस्कस थ्रो से रिलेटेड है। डिस्क थ्रो भी बोला जाता है इसको, डिस्कस थ्रो, हाथ में एक प्लेट सी रहती है उसको फेंकते हैं, द डिस्कस थ्रो, यस। चलिए अगला क्वेश्चन है, इसरो की स्थापना कब हुई थी? Okay, Indian Space Research Organisation, ISRO की स्थापना कब हुई थी? तो इसरो की स्थापना 15 अगस्त सन उन्नीस सौ उनहत्तर में हुई थी, 1969 में हुई थी। किसके हाथों करवाई थी भाई? डॉक्टर विक्रम साराभाई, जिन्हें भारत के स्पेस कार्यक्रम का जनक माना जाता है, डॉक्टर विक्रम साराभाई, जिन्हें अंतरिक्ष कार्यक्रमों का जनक माना जाता है। और मैं आपको बता दूं, इसरो का जो मुख्यालय है, जो हेडक्वार्टर है, वो कहाँ पर है? बेंगलोर में। इसरो का जो मुख्यालय है वो कहाँ पर है भाई साहब? बेंगलोर में है। चलिए अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है आपके पास में कि जो अगला क्वेश्चन आपके पास में है कि बंगाल का विभाजन, हम बात कर रहे हैं किसकी? बंगाल के विभाजन की, बंगाल विभाजन। तो देखिए बंगाल का विभाजन जो है, <clears throat> बंगाल का विभाजन किसके दौर में हुआ था, किस सन में हुआ था? तो 1905 में बंगाल का विभाजन हुआ था, ओके। और इसी साल जो है नेशनल मुस्लिम लीग बनी थी पार्टी बंगाल के विभाजन के दौरान में, और ये इस समय कौन था? लॉर्ड कर्जन, ठीक है ना। तो लॉर्ड कर्जन के टाइम में हुआ था बंगाल का विभाजन। चलिए अगला है स्टोन कैंसर। कौन सा कैंसर बोल दिया मैंने? Stone cancer. तो स्टोन कैंसर जो है किसके द्वारा होता है? तो स्टोन जो कैंसर हुआ करता है, स्टोन कैंसर है ना, किसकी वजह से हुआ करता है? तो स्टोन कैंसर होता है एसिड रेन, यानी कि अम्लीय वर्षा की वजह से। स्टोन कैंसर जो होता है वो एसिड रेन की वजह से हुआ करता है। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है कि राज्यसभा के पीठासीन कौन होते हैं? राज्यसभा के पीठासीन मतलब कि जो राज्यसभा को चलाते हैं, राज्यसभा पीठ पर बैठ करके, वो कौन हुआ करते हैं? तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, इसका जवाब है उपराष्ट्रपति, है ना। और जिससे इस समय कौन है उपराष्ट्रपति? जगदीप धनखड़, ओके, उपराष्ट्रपति होते हैं इसके। अगला, अगला क्वेश्चन है जलियांवाला बाग हत्याकांड। जलियांवाला बाग हत्याकांड कहाँ पर हुआ था? तो जलियांवाला बाग हत्याकांड अमृतसर में हुआ था, ओके, अमृतसर में हुआ था, ठीक है ना। कब हुआ था? तेरह अप्रैल, तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस, ओके, उन्नीस सौ उन्नीस में ही पहला वर्ल्ड वार खत्म हुआ था। और तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को क्या हुआ था? जलियांवाला बाग हत्याकांड, जो कि एक सभा को संबोधित किया जा रहा था, है ना, जलियांवाला बाग जो कि अमृतसर में है। तो जनरल डायर ने गोलियां चलवा दी थी, करीब पंद्रह सौ लोग घायल हुए थे और करीब जो है तीन सौ, कई सैकड़ों लोग, तीन सौ से चार सौ लोग जो है वहाँ पर ऑन स्पॉट उनकी हत्या कर दी गई थी। ओके, तो कैसी लगी आपको क्लास ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में, आपके क्या सुझाव हैं, हमको इनका बेसब्री से इंतजार रहेगा। अपना बहुमूल्य।